जिंदगी में अपनी तुलना किसी से भी मत कीजिए। जैसे चांद और सूरज की तुलना नहीं की जा सकती, क्योंकि दोनों ही अपने अपने वक्त पर चमकते हैं। परिस्थितियां जब विपरीत होती है तब प्रभाव और पैसा नहीं, स्वभाव और संबंध काम आते हैं। याद रखिएगा कि छल और धोखे में बेशक बल है, लेकिन प्रेम में आज भी हल है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि पान के पत्तों से नवरात्रि में कामना पूर्ति कैसे हो सकती है। तो सबसे पहले नवरात्रि के दौरान सुबह चार बजे से छह बजे के बीच में नहा धोकर पूजा पर बैठ जाना चाहिए है, क्योंकि इस समय को ब्रह्म मुहूर्त माना जाता है। उसके बाद मां भुवनेश्वरी और सौभाग्य सुंदरी की आपको पूजा करनी है और पान के पत्ते की जड़ को घिसकर उनका तिलक करें। ऐसा करने से आपकी वाणी में मधुरता आएगी और खूबसूरती में भी वृद्धि होगी, साथ ही साथ आपके आकर्षण शक्ति में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। दूसरा उपाय आता है, किसी भी रोग से मुक्ति पाने के लिए साबुत जटा वाला नारियल आपको लेना है। अपने ऊपर से 21 बार उसे उबारना है। कैसे करेंगे? क्लॉकवाइज करते हैं। ऐसे जब क्लॉक कैसे घूमती है, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट जाती है, तो वैसे ही आपको भी करना है अपने सिर के ऊपर से 21 बार। अब उस नारियल में कपूर डालकर उसे जला देना है। वहीं जरूरी काम में बार-बार बाधा आने पर नवरात्रि काल में रोजाना सुबह श्री राम रक्षा स्तोत्र का आपको पाठ करना है। ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। साथ ही साथ में नवरात्रि के 9 दिन आप ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते इस मंत्र का जाप भी करें। अब तीसरा उपाय, नवरात्रि में आप कर्ज से भी छुटकारा पा सकते हैं। इस दौरान आने वाले मंगलवार को पान का एक साबुत पत्ता लेकर उसमें लौंग और इलायची रखकर उसका बीड़ा बना लें। किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर उसे अर्पित कर दीजिए और कर्ज की समस्या से निदान पाने की ये आपको मनोकामना जाहिर करनी है। ऐसा करते ही आपकी जितनी भी परेशानियां हैं अपने आप हनुमान जी हर ही लेंगे। चौथा उपाय आता है धन लाभ के लिए। धन लाभ के लिए अष्टमी और नवमी के दिन, नवमी के दिन साफ स्थान पर उत्तर की दिशा में मुंह करके आपको बैठना है। अपने सामने एक थाली में कुमकुम से रंग कर बनाए लाल चावलों की एक ढेरी बनाकर उस पर श्री यंत्र स्थापित करना है और इस श्री यंत्र के सामने चमेली के तेल के 9 दीपक जलाकर लक्ष्मी का मंत्र ओम श्रीम श्रीये नमः इस मंत्र का जाप करना है। पांचवा उपाय, जहां पे ग्रह कलेश ज्यादा होता है या हो रहा है, तो कोई घर में परेशानी हो तो आपको इस नवरात्रि के नौवें दिन लगातार पान के पत्ते पर केसर रखकर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा जी की नामावली का पाठ करना है। घर में सुख शांति का प्रवाह आप अपने आप बहुत ही जल्द देख पाएंगे। छठा उपाय उन लोगों के लिए जो नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं या तो फिर व्यापार में बढ़ोतरी में अड़चने देख रहे हैं, तो आप सभी को नवरात्रि में यह उपाय जरूर करना है। पान के पत्ते के दोनों तरफ सरसों का तेल लगाना है और इसे मां दुर्गा को अर्पित कर देना है। इसके बाद पान के पत्ते को अपने सिर के पास रखकर सो जाना है। अगले दिन सुबह उठकर इस पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रख करके आपको आ जाना है। सभी बाधाएं जो हैं वो दूर होंगी और कार्य में आपको प्रगति देखने को मिलेगी। सातवां उपाय, व्यापार में सफलता अगर आप पाना चाहते हैं तो नवरात्रि में नौ दिनों तक एक ही समय पर पान का बीड़ा मां दुर्गा के मंदिर में आपको जाकर के चढ़ाना है। आपको व्यापार में जरूरी ही लाभ मिलेगा। यहां पे आपको ध्यान रखना है कि हर दिन एक निश्चित समय पर ही आपको जाना है, वरना इसका लाभ जो है उपाय का नहीं मिल पाएगा। आठवां उपाय, नवरात्रि की नवमी तिथि को शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध, दही, घी, शहद और शक्कर ये मिला करके चढ़ाना है। अच्छे से स्नान करवानी है। इसके बाद मंदिर की सफाई भी आपको स्वयं करनी है। महादेव का अगर श्रृंगार कर सकते हैं तो पूरे मन से कीजिएगा। अब भोले का ध्यान करते हुए मंदिर से आप घर लौट जाएं। इससे विवाह संबंधित जो भी आपकी मनोकामना है वो आपको पूरी होती जरूर दिखेगी। अब नौवां उपाय, यदि आपके घर में पारिवारिक समस्याएं बहुत ज्यादा है, कम होने का नाम ही नहीं ले रही है, कोई अंत ही नहीं नजर आ रहा है, तो नवरात्रि के नौवें दिन यानी कि नवमी तिथि जो आने वाली है चौदह तारीख को, उस दिन स्नान करके निपट करके आपको जो मंत्र बता रहा हूं इसका उच्चारण करना है एक सौ आठ बार और अग्नि में आहुति देनी है घी की। मंत्र कुछ इस प्रकार है। सब नर करही परस्पर प्रीति, चलही स्वधर्म निरत श्रुति नीति। इस मंत्र का जाप करना है आपको एक सौ आठ बार और अग्नि में घी की आहुति देते जानी है। आप रोजाना भी इस जाप का आराम से कर सकते हैं। सिर्फ नवमी के समय आपको ये करने की जरूरत नहीं है। नवमी को शुरू कर दीजिए, पर इसको लगातार करते रहिएगा इक्कीस दिनों तक। आप देखेंगे कि कैसे धीरे धीरे घर में जो नेगेटिविटी है वो हटती जाती है, कैसे माहौल वापस से सही हो जाता है, शुद्ध हो जाता है, घर में सब प्रेम से एक साथ में रहते हैं, घर में परिवार का माहौल जो है वो अपने आप बदलता नजर आएगा। तो ये तो हुए नौ उपाय पान के पत्तों के। इस नवरात्रि की नवमी तिथि को आप करने वाले हैं जो। पर समाप्त करने से पहले बात करते हैं लक्ष्मी जी की, दीपावली की, विघ्न निवारण के लिए गणेश जी की, न केवल विघ्न विनाश ही, वरन प्रत्येक कामना भी इनकी उपासना से पूर्ण होती है। हिंदू धर्म का कोई भी मांगलिक कार्य बिना भगवान गणपति की पूजा के प्रारंभ नहीं हो सकता। इतना ही नहीं, हर देवी देवता की आराधना, साधना करने से पहले भगवान गणपति से ही प्रार्थना की जाती है। हिंदू धर्म में अति महत्वपूर्ण देव हैं देवाधिदेव गणपति और मां लक्ष्मी प्रत्येक व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की आराध्य है, संसार का आधार है। मां लक्ष्मी की कृपा से धन, यौवन, रूप, पद, प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति सभी उपलब्ध हो जाता है। इसलिए कि मां लक्ष्मी सभी कुछ देने में समर्थ हैं। विश्व में सबसे अधिक विधियां लक्ष्मी साधना से संबंधित है। जिस तरह से लक्ष्मी जी और गणेश जी अपने अपने क्षेत्रों में अलग-अलग महारत रखते हैं, अगर इन दोनों शक्तियों का आशीर्वाद मिल जाए तो हमारी सभी कामनाएं पूरी हो सकती है। आप पा सकते हैं अपार धन, यश, वैभव। जहां लक्ष्मी जी की पूजा उपासना आपको लक्ष्मीवान बनाती है, वहीं बुद्धि प्रदाता विघ्न विनाशक गणपति जी आपको तीक्ष्ण बुद्धि, चतुराई प्रदान करने में सफल साबित होते हैं। लक्ष्मी जी को चीरकाल तक आपके जीवन में रुकने में आ रही विघ्नों का विनाश करती हैं। और दीपावली का महापर्व आने वाला है और हर कोई चाहता है कि इस पावन पर्व पर वह माता लक्ष्मी को और भगवान गणेश को प्रसन्न करने और अपने जीवन को संवार पाए, अपने कष्टों को सौभाग्य में परिवर्तित कर पाए, अपने दुखों को दूर कर भौतिक सुखों की प्राप्ति कर पाए। तो आपके लिए यह दीपावली एक अवसर हो सकता है। पर लक्ष्मी विनायक कलश के माध्यम से पूजा करने का, स्थापित करने का अकेला मौका यही मिलने वाला है। आप आज प्रण लें कि आप अपना भाग्य बदलेंगे। आवाहन कीजिए सुख समृद्धि का, ऐश्वर्य का इस दीपावली के महापर्व पर। आशा करता हूं कि जो आपको इतनी जानकारी दिया हूं, इतने उपाय बताया हूं, इतनी सारी मेहनत किया हूं आज, इससे आपका जीवन कुछ तो सुधर ही पाएगा। बस बात यहां पे यही आती है कि एपिसोड देख करके, सिर्फ सोच करके बदल नहीं सकते जीवन को। जो उपाय बताया हूं वो जब तक करेंगे नहीं तब तक सुधर नहीं पाएंगे। इस बात को गांठ बांध लीजिएगा। हमेशा की तरह यही हमेशा प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद आपको हमेशा मिलता रहे। हमेशा की तरह जय श्री राम एवं जय हिंद।